मेरे नाम प्राण जलो आज मैं आपसे बात करने वाल हूँ आर्मेचर रियक्शन के बारे में यह वनाई वन आप दा मोस्ट इंपॉर्टन टॉपिक है कि सीवी डीसी मशीन का बात कर लेते हैं क्हकर चीज़े सीखने को मिलेंगी तो इस lecture में हम लोग सीखेंगे आर्मेचर रियक्शन क्यों होता है जो की सबसे इंपर्डन टॉपिक है सगंड चीजह कि हम लोग यह उर्मेचर रियक्शन कोमेषम को समझा अप ज़् Toby करूँगा यह एक है फिसिकली यान और इसको बड़े ध्यान से समझने वाला है, इसे अंदर हम लोग waveform flux की waveform, armature flux की waveform, armature flux की waveform, इन सबसे यह चीज़ सीखेंगे कि कैसे armature reaction होता है, तो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहरे बात करी जाए, physically की, तो देखो armature reaction के बात की जाए, तो अगर definition wise जाएं, ठीक है, flux, इसका मतला समझो, कि माल लेते हैं, यह case मैंने आपको बढ़ाया था, माल लेते हैं, मेरे पास एक north pole है, और एक south pole है, ठीक है, तो normal case में क्या होता है, यह flux कुछ इस तरीके से move करता है, air के अंदर, ठीक है, और यहाँ पर, अगर मैंने एक conductor रखा है, जिसमें कोई भी current नहीं है, तो यह flux है, वो directly north निकल के south में enter कर जाएगा, बिना कोई distortion के, लेकिन वहीं पर क्या होता है, अगर माल लेते हैं, case मैं यह ले लेता हूँ, north south ल Sorry, clockwise होगी, अगर Maxwell का rule लगा होगी, ठीक, इस तरीके से direction हो जाएगी इसकी, clear है, ठीक है, तो यह clockwise direction होगी इसकी, इसको अगर मैं यहाँ पर use करता हूँ, तो जो flux सीथे सीथे जा रहा था, अब क्या हो जाता है, Faraday की, जो law है, Faraday ने कहा था, कि कभी भी 2 negative field lines आपस में cut न यही armature reaction कहलाता है, इस तरीके के distortion हुआ है, ठीक है, यह क्या है, यह तुम्हारा क्या है, यह field flux, ठीक है, field flux, और यह जो conductor होता है, यह मैं तुम लोगों बता चुका हूँ, यह rotor में placed होता है, और rotor के अंदर कौन सा current flow करता है, armature current, तो armature current के कारण, यह जो armature current जब flow करेगा, तो इसका flux generate होगा इस तरीके से, यह क्या है, armature flux, ठीक है, यह armature का flux है, तो armature के flux के कारण, field flux में जो disturbance आ गया है, इसको हम लोग कहते हैं, इस concept को कहते हैं, armature reaction, ठीक है, यह तो गए definition की बात, अगर बात कर ली जाए भाई, physically की, तो physically जल्दी से देख लेते हैं, physically कैसे बता करूं, तो माल लेते हैं, मेरे पास इस तरीके से north pole है, ठीक है, और second मेरे पास जो है, वो south pole है, ठीक, तो 2 pole मेरे पास है, ओके, यह हो गया, south pole, और यह मेरे पास rotor हो गया, ठीक है, rotor ले लिया, इसमें conductor ले ले लेते हैं, 5-5 एक तरफ ले लेता हूं, ठीक, 1-2, clear हो रहा हो यहां पर एक दो तीज चार पांस ठीक है अब देखो पहला केश जो ले रहा हूँ है फस्ट केश की खासियत क्या है उसके अंदर में फील करेंट जो है वो मैं ले रहा हूं not equal to zero याने कि field current मैं ले रहा हूं ठीक है और armature current जो है उसे मैं zero कर दे रहा हूं ठीक armature current zero करने से क्या होगा इसके अंदर कोई भी polarity नहीं आएगी field current not equal to zero लेने से यहाँ पर north pole आजाएगा और यहाँ पर south pole आजाएगा ठीक है clear हो रहा है यहाँ पर क्योंकि इसके उपर काउसी की होती armature field winding की होती field winding जो की IF यही field winding यहाँ गई होती इस तरीके से यह मैं बता चुका हूँ पुराने lecture आप मेरे देख सकते हो clear हो रहा है यहाँ पर तो यह चीज़ आपको एकदम clear होगी अब मैंने field winding करी हुई है field winding not equal to zero क्या मतलब होगा कि field winding तुमने energize की हुई है ठीक है लेकिन तुमने क्या किया हुआ है armature winding equal to zero लेने का armature current equal to zero लेने क्या मतलब है कि जो armature conductor उन्हें तुमने energize नहीं करा है यानि कि उनके अंदर कोई भी current नहीं है अगर ऐसा case होगा तो इस case में क्या होगा यहां से सारा का सारा flux निकलेगा और directly north से south की तरफ इसी तरीके से बिना distort हुए बिना खराब हुए सीधा कर सीधा चला जाएगा ठीक है अगर हम बात कर लेते हैं इसके बाद next case की second case की बात करते हैं अगर second case में मैंने क्या ले रहा हूं second case इस case में condition क्या ले रहा हूं कि field current जो है उसे जिरो ले ले रहा हूं जबकि armature current जो है उसे not equal to zero ले रहा हूं ठीक यह वाला case देखते हैं इसमें क्या होगा तो यह मेरे पोल्चो होते हैं ठीक है इस तरीके से पोल्चो होते हैं यहाँ पे रोटर होता है ठीक है और यह conductor ले लेता हूं मैं 5 conductor 4 5 1 2 3 4 5 ठीक है और क्योंकि मैंने field current को 0 लिखा हुआ इसलिए ना तो यहाँ पर north आएगा ना south आएगा तो current यह flow कर रही है और यहाँ डॉट ले लेते हैं इस तरीके से ठीक है तो जड़त डॉट एंड cross जब ले लोगे तो यहाँ पर किस तरीके से बनेगा तो जल्दी से Maxwell का अगर cross की बात की जाए तो तो अगर Maxwell का right hand rule लगाओगे तो यहाँ पर clockwise direction में आ जाएगा इस तरीके से current flux ठीक है और अगर डॉट की बात करते हो डॉट की तो वह एंटी clockwise direction में flow करने लएगा जिंबल सा Maxwell का रूल लगाओगे तो यह सारे के सारे conductor जो है इनके अंदर जब इस तरीके से flow करेगा तो यह net कुछ इस तरीके से flux बनाएंगे मिलके इनका flux बनेगा इन सब conductor का वो कुछ इस तरीके से होगा और जो cross का होगा वो कुछ इस तरीके से अपने आपको flux को setup करेगा क्लियर हो रहा है यहां पर ठीक क्योंकि सब का individual flux बनाओगे तो इस तरीके से आएगा सारे के सारे conductor तो मिलके कुछ इस तरीके से इस system को तयार करेंगे क्लियर है ठीक आगे चलते हैं अगर मान लेते हैं हमने ऐसा कुछ scenario ले लिया है यानि कि अब जो तीसरा case होगा अभी तक देखो पहला case जो मैंने लिया उस case में मैंने केवल field fluxo consider करा second case लिया उसमें केवल armature fluxo consider करा अब जो third case मैं लोगा उस case में अगर हम लोग दोनों को on कर देते हैं तब क्या होगा तो जड़ा उसको देख लेते हैं बहुत द्यान से देखना इस चीज़ को ठीक है इसको मैं बहुत द्यान से देखना अगर ये north pole है ठीक है और य इसको बहुत द्यान से देखना ठीक है यहां पर मैंने नहीं लिया इसको भी बना देते हैं इस तरीके से पूरा कवर कर देता हूं अब देखो क्या करा है इस case में जो तीसरा case है बड़ा important इसके अंदर field flux not equal to zero है क्योंकि field flux not equal to zero है तो यहां पर north pole आएगा और यहां पर south pole ठीक है winding current field winding current ठीक उसके बाद second case armature current जो है वो भी not equal to zero है तो उस case में क्या होगा यहां पर cross आजाएगा ठीक इस तरीके से और यहां पर क्या आजाएगा dot आजाएगा क्योंकि अब मैंने यानि कि armature winding में भी current ले ली है armature winding के अंदर भी current flow कर रही है और field winding में भी तो दोनों अगर energize करोगे तो भी इसका क्या flux था इसकी flux की direction इस तरीके से थी clear हो रहा है तो ऐसे case में क्या होगा इनकी direction इस तरीके से इसके across जो flux की direction इस तरीके से होगी clear है ठीक और इनके अंदर flux की direction क्या होगी anti-clockwise इस तरीके से clear हो रहा है यह इस तरीके से इनके अंदर anti-clockwise flux की direction हो तो अब इस case में किस तरीके से जाएगा इसको जल्दी से देख लेते हैं तो इस case में क्या होगा यह distort हो जाएगा किस तरीके से अब यह जो लाइने होंगी यह कुछ इस तरीके से जाएंगी यह ध्यान से देखना ठीक है यह clear हो रहा है second case clear तो देखो इस तरीके से अब यह लाइने जाने लगेंगी ठीक है ठीक है यह यह हो गया इस तरीके से कुछ शिफ्टिंग हो जाएगी flux की यानि कि जो पहले flux जो था यानि कि first case में जो flux की लाइने सीधे-सीधे जा रही थी वो अब इस second case में क्या होगा इस तरीके से जाने लाएंगे, distort होके, ठीक है, simple सा चीज है, कि नॉर्थ फोल है, ठीक है, अगर मैं एक conductor को देखूँ, तो ये cross है, इसके अंदर flux direction ये, तो अब जो south में जाना होगा, तो तुम कुछ इस तरीके से जाओगी, clear हो रहा है यहाँ पे, अच्छा, अगर ये, ये की conductor होता, तो ये क्या होता, इस तरीके से, अगर केवल cross ले दे, तो ये कुछ इस तरीके केवल upward direction मूव करती, लेकिन मैंने क्या करा है, इधर cross लिया, इधर dot लिया हुआ है, तो देखो, यहाँ से ऐसे जाएगी, और इसमें यहाँ downward shift होगी, dot क्या करेगा, dot downward shift करवाएगा, ठीक है, flux lines को, और जो cross है, वो upward shift करवाएगा, flux lines को, ठीक है, तो ये flux lines को, इस तरीके से, इस shape में जाने लगएगी, clear हो रहा है यहाँ पे, जैसा कि इसकी shape बनी, ठीक है, अगर यह dot नहीं होते, तो यह एक बार उपर तो जाती, cross की current, लेकिन फिर सीधे चली जाती, क्योंकि यहाँ पे dot है, तो यह line जो उपर जाके नीचे गई है, वो और नीचे जाती जाएगी, और उसके south के, इस तरीके से downward direction निकलेगी, तो यह जो shape है, इस तरीके से क्यों आ रही है, क्योंकि इधर cross है, जो इसे उपर उठा रहा है, और इधर dot है, जो इसे downward push कर रहा है, तो यह shape हो गई, आप देखो क्या हुआ, यानि कि आप इसी से हम समझ सकते है, आन्मेचर reaction, तो हो क्या रहा है कि field flux जो था, आन्मेचर reaction, यानि कि यह ऐसा क्यों होगा, simple जी चीज़ है, तो देखो, आर्मेचर के field का effect, यह जो pink color की line ने मैंने बनाई है, यह आर्मेचर की field है, ठीक है, आर्मेचर की field का effect किस पे, white color की line क्या है, field की, sorry, flux की field पे, ठीक है, तो field flux पे, field flux पे जो effect पड़ेगा, आर्मेचर field का, इसको हम लोग कहते हैं, आर्मेचर reaction, तभी इसका नाम है, आर्मेचर reaction, नहीं कि आर्मेचर का reaction over field flux, ठीक है, तो यह चीज़ समझ में आ गई होगी, यह physically समझा है, अगर मैं phasor की बात करूँ, तो phasor से इसको समझना बहुत आसान है, जल्दी से देख लेना है, phasor से, तो देखो, पहला case बना लूँ, तो यह north है, यह south है, यहाँ मैंने कोई भी conductor energize नहीं करा है, तो यह direction यह हो गई, flux की, ठीक, यानि कि 5F की direction आ गई, ठीक है, अब बात कर लेते हैं, second case की, second case में मेरे पास यह north है, यह, sorry, second case में energize इनको नहीं किया है, केवल मैंने क्या करा है, conductors को energize किया है, इसके, यह जो conductors थे, इनको energize किया है, तो यहाँ cross ले लो, और यहाँ dot ले लो, अगर ऐसा करोगे, तो cross जो होगा, उसमें कुछ इस तरीके से बन रहा था, यानि कि downward direction में आ जाएगा, clear हो रहा है यहाँ पर, आप इसके लिए मैंने यह वाला diagram देख सकते हो, इसके अंदर क्या जा रहा था, इस तरीके से जा रहा था, यह upward जा रहा था, then, this one is the downward, तो net flux की direction क्या निकल के है, net flux की direction 5A downward निकल के है, clear हो रहा है, और इस case में, जो downward, जो direction निकल के है, वो क्या निकल के है, इधर की तरफ 5F, clear हो रहा है, इनि field की direction, horizontal, और armature reaction, vertical ठीक, तो देखो यह 5F की direction यह आ गई, 5A की direction नीचे की तरफ आ गई, clear हो रहा है, अब बात कर लेते हैं, जल्दी से 3rd की, यानि की armature reaction जब होगा, यानि की जब दोनों की दोनों on होंगे, तो in that case, अगर मेरे पास दोनों की दोनों on है, यह north है, यह south है, और यह हमारे पास rotor है, और इस case में क्या है, armature, armature reaction 5A, armature flux, field flux 5F, अगर दोनों की दोनों on करोंगे, तो resultant क्या निकलेगा, resultant कुछ इस तरीके से निकलेगा, यानि की दोनों के mid में से, यह हो जाएगा 5 resultant, clear हो रहा है, तो देखो अब जो 5 resultant हुआ, इसका क्या मतलब हुआ, कि जो flux पहले enter सीधे-सीधे कर रहा था, इसके अंदर इस तरीके से horizontally, वो अब कुछ angular position में enter करेगा, और वो angular position क्या होगे 5 resultant, इसको मैं यहां से भी समद सकता हूँ, देखो कि पहले जो था, यानि कि first case की अगर बात की जाए, first case की अगर बात कर लें, यह simple वाला जो case था, इस case में हम लोगों ने जो flux लिया था, तो देखो इस case में, इस case में जो flux की direction थी, वो 5A क्या थी, horizontal थी, important चीज, horizontal ठीक है, यानि कि एकदम x-axis के along थी, second case की बात करें, अगर armature flux लिया था, तो इस case में जो 5A की direction थी, वो क्या थी, vertical थी, ठीक है, यानि कि downward direction में, तो देखो दोनों को जो मैंने एक साथ on करा, तो मेरे पाद direction क्या आई, angular direction आई, यानि कि x-axis अगर ये है, y-axis ये है, तो देखो resultant अब क्या हुआ, इस तरीके से, mid का point निकला, ठीक है, तो resultant का निकलेगा, x-axis और y-axis के बीच में से, clear हो रहा है यहाँ पे, तो phasor से समझ सकते हो, phasor समझना बहुत असान है, ठीक है, physically कैसे हो रहा है, यह मैंने बता दिया, phasor से बता दिया, कि phi ये flux के अगर direction ये है, तो resultant जो होगा, वो air में होगा, ठीक है, तो clear हो रहा है, यानि कि अभी तक हमने देखा है, कि armature reaction जब-जब होगा, तो उससे क्या होगा, जो flux, field flux जो था, यानि कि phi f, वो horizontal ना जा कि, कुछ angular position पर enter करेगा, clear हो रहा है, अब बड़ा important आता है, जो कि मैं बात करूँ है, ग्राफिकली की, तो माल लेते हैं, मेरे पास एक north pole है, इस तरीके से, ठीक है, और एक मेरे पास ये south pole है, ठीक है, तो ये माल लेते हैं, north pole है, और ये south pole है, clear हो रहा है यापे, और यहाँ पे मेरे जो है, उनको conductors ले लेता हूँ, तो मान के चलते हैं, यहां पर मैं 3-3 conductor ले लेता हूँ इस case में यह conductor सोगए मेरे पास 1-2-3-4 clear हो रहा है ऐसी 1-2-3-4 clear ठीक है तो ऐसे करके हम conductor simple सा ले लेते हैं ओके एक conductor यह ले लेता हूँ जो कि हमारी periphery के बाहर है इस तरीके से clear है और एक conductor यह आ गया ओके तो यह मैंने conductor ले लिए अब देखो जो मैंने अभी तक case बताया था जो यह वाला case था यानि की physical representation इसी को हम समझनी कोश करेंगे waveform की terms में उसके लिए करना क्या है इसको बीच में से cut कर देना है यहां अगर मैं इसको cut कर देता हूं ठीक है तो मेरे पास क्या होगा इस तरीए कुछ diagram आ जाए जिसमें north-south pole होंगे और यह जो यह conductors तुम देख रहे हो यह सारे conductors यह एक्च्वर मैं rotor की conductor यानि कि जो rotor था जिसमें conductor लगे हुए थे उसको मैंने बीच में से cut करके horizontally बिचा दिया है ठीक तो इस तरीके से मेरे पास सिस्टम आ जाएगा आगे चलते हैं अगर flux की बात की जाए तो flux मैं मान के चलता हूं इसके अंदर flux होगा वो कुछ इस तरीके से आ रहा होगा ठीक है नॉर्थ flux है तो बाहर की तरफ निकल रहा होगा क्लियर हो रहा है ठीक सीधे इस तरीके से ओके और यह साउथ है तो साउथ का flux जोगा अंदर की तरफ जा रहा होगा ठीक क्लियर है ठीक है तो यह हो गया ओके तो देखो साउथ में ले लेता हैं लेते हूं इसको समझने के लिए यह मैं डॉट वाला केश ले लेता हूं कि और यहाँ पर क्रॉस वाला केश ले लेता हूं प्रेक्षाम्पल ले रहा हूं आप चेंज भी कर सकते हूं यह निद्ध भी सब्सक्टाइबद सब्सक्राइब में यहाँ पर मैं केवल आपको armature reaction समझा रहा हूँ ठीक तो यहाँ dot across जो होगा वो किस basis पर आएगा वो on the basis of rotation आएगा कि मैंने जो तुमारा rotor है वो किस direction में rotate कर रहा है उस basis पर ही dot across आएगा ठीक लेकिन मैं complexity को complexity ना बढ़ा हूँ इसलिए मैं आपको rotation नहीं बता रहा हूँ directly यहाँ पर dot across एक example के लिए ले रहा हूँ ठीक तो आगे चलते हैं यह मैंने dot across ले लिए अब ठीक अब field flux के अगर बात की जाए field flux की तो देखो field flux जो होगा यानि कि यह जो है इस पूरे north pole के अंडर एक constant flux बनेगा हमें ठीक लेकिन north pole यहाँ पर खतम हो रहा है पर क्या हो रहा है आपने देखो यह जो line है यह वाली यह जो outer edge की line है यह थोड़ी दूर तक गई हुई है range होती ही थोड़ी दूर तक होती है यानि कि अगर आप तुम pole show लेके आते हो तो ऐसा नहीं है कि pole show जहाँ पर खतम हो रहा है बस वहीं तक flux महसूस होगा उसके थोड़ी दूर तक flux महसूस होता है तो इसलिए क्या होगा है यह लाइन देखो यह वाली जो line है यह थोड़ी दूर तक बनाई गई है तो इसलिए जो flux line, field flux है वो north pole के अंदर एकदम constant रहेगा step wave की तरह पर वो directly ना शुरू हो के थोड़ा पहले से शुरू हो जाएगा clear हो रहा है यह थोड़ी पहले से शुरू होगा clear है यह दो point हो गए यानि कि यह जो axis है center वाली यह तुम्हारी हो जाएगी gna axis gna होगी जल्दी में ठीक और यही तुम्हारी mna होगी अगर तुम्हारा armature reaction नहीं होता है तो direction अगर Maxwell का again right hand rule use करोगे तो dot के across तो तुम्हें anti clockwise direction में आ जाएगा ठीक anti clockwise तो मान के चलते हैं अगर anti clockwise को मैं add up करूँ ठीक तो यह conductor की position आई हुई यह नीचे ले लेते हैं इसे ठीक है यहाँ पर मैं बनाने कोश्च करता हूं clear है एक यह आया हुगा conductor अब यहां से अगर शुरू करूँ तो यह 0 पर आएगा जैसी एक conductor का flux add करोगे तो यह step up हो गया ठीक यहां पर यहां पर देखो तुमने दूसरा तो डॉट की case में जो polarity आ रही थी flux की वह क्या रही थी वह anti clockwise आ रही थी इस तरीके से लेकिन क्रॉस आ गया यहां से तो क्रॉस किप क्या होगी clockwise होगी तो clockwise की case में क्या होगा यह जो तुमारा step up हो रहा था डॉट की case में एक बार step up होगा दूसरे conductor का flux add करोगे तो एक और step होगा तीसरे conductor flux करोगे तो यह step up होगे यहां तक पहुँच गया ठीक तीन conductor होगा अब जब यह वाला conductor picture में आएगा cross तो देखो डॉट क्रॉस दोनों की flux की direction क्या होगी यह opposite होगी तो ऐसे case में क्या होगा एक बार drop हो जाएगा एक step clear हो रहा है यहां पर जैसी pass होगा एक step down हो गया next अगर बात की जाए यहां पर तो यह step जो down होगा है यहां तक होगा step down इसकी conductor pass होने के बाद यहां तक जाओगे एक बार step down हो जाएगा then this one is the third one यहां पर पहुच होगे तो यह एकदम zero पहुच जाएगा ठीक जहां से उटेते वहीं पर हो जाओगा फिर तुम ज negative में चले जाओगे ठीक है यह हो गया एक conductor को जब पास करें negative यह दूसरे conductor को यहां पर आ गए then this one is the last conductor यहां पर पहुच होगे तो polarity तुमारी एक और shift हो जाई clear हो रहा है यह polarity आ गई ठीक अब देख लेते हैं जल्दी से यही देखो अब क्या यह rotor है यह रोटर का पार् गूम के यहां से start होगा ठीक तो यह जो polarity तुमारी यहां end होई है यह यहां से start होगी तो यह polarity तुमारी यहां आ गई clear हो रहा है अब यह देखो यह जो polarity थी यह cross पे थी cross की conductor खतम हो गए अब फिर से dot conductor आगे dot क्या होगा अगे dot की direction anti clockwise यानि की add up करेगा इसके अंदर हम यह step up हो जागा यह बास समझ में आ गई होगी यहां से जब हमने खतम करा तो यहां से start हुआ actual में क्योंकि यह rotor को मैंने beach में से cut करा है उपा देखो यह मैंने बता रखा है कि हम क्या कर रहा है जो rotor था उसको मैंने beach में से cut करा है और उसको इस तरीके से रख दिया है ठीक तो जब इसको इस तरीके से open करके रख दोगे तो यह end जो है यानि कि यह वाला जो one side है वो यह ही है यानि कि ये side और ये side एक ही चीज है क्योंकि जब इन्हें जोड़ोगे तो ये एक ही string के दो पार्ट आ जाएंगे निकल गए ठीक तो इसलिए यहां पे जो end up हो रहा है वो यहां पे start up हो रहा होगा clear हो गया यह जी अब देखते हैं यह पर और step करोगे और यह 0 पर पहुँच जाओगे clear हो रहा है तो देखो यह तुमारी waveform बन गई armature flux की ठीक है तो जल्दी से mention कर लेते हैं यह कौन सी थी यह थी तुमारी field flux field flux की ठीक है field flux की waveform होगी जो की बन पोल से वह ऐसा नहीं है कि एवल पोल शो के अंदर ही ब्लॉंग करता है उसके आसपास का भी reason कवर करता है इसलिए थोड़ा पहले से start करोगे उसे एकदम 0 से यहीं से start नहीं होगा टिप से थोड़ा पहले से flux आना start हो जाएगा यह होगी तुमारी field flux की waveform जो की step wave की तरह है trapezital waveform कह सकता हूँ अगर बात करें आर्मेचर फ्लक्स की आर्मेचर फ्लक्स ठीक है तो आर्मेचर फ्लक्स की waveform जो कुछ इस तरीके से आएगी जरत डॉट को जोड़ लें तो किस तरीके से दिखेगा dot जुड़ के इसको भी देख लेता हूँ इसको भी बता देता हूँ कि अगर तुमने इन सारे dots को जोड़ लिया तो वो कैसा दिखेगा तो देखो इनका end जोड़ते चले जाओ यह बहुत ध्यान से देखना यह देखो अगर आप सबका mean value निकालो तो यह कैसी waveform आई निकल क त्राइंगूर waveform भाइ फ़ा सब्सक्रा घंप. यह दो निकल करते अब वहांग तक कर रहा है है और यहां तक मैंने दोनों waveform को ड्रॉ कराए याने कि मैंने क्या करा है ओल्स रुटरभ दिए इस डेया दिखेग्राम में field की waveform कैसे बनेगी वो बता दिया अब बात करते है resultant waveform की यानि कि इन दोनों का जो mixture है वो कैसा दिखेगा उस पे आते हैं ठीक है तो आपको यह समझ में आ गया हो किस तरीके से हमने दोनों waveform बनाई है field flux आई ओप यह चीज़ क्लियर हो गई हो एक conductor का flux जोड़ा फिर आगे बड़े दूसरे conductor flux जोड़ा फिर तीन conductor flux जोड़ा इस तरीके से हम लोग इसको rise up कर रहे हैं और जैसी आप opposite conductor ले रहे हो तो वहाँ पर क्या हो रहा है flux downward की तरफ step down होता जा रहा है पर अगर तुम इनका mean value निकालोगे एक average waveform बनाओगे तो वो एक triangular waveform निकल के आगी इसलिए इसको हम लोग कहते हैं कि जो armature का flux होता है उसकी waveform क्या होती ट्रेंगुलर waveform होती आई होप यह चीज़ क्लियर हो गई होगी आगे चलते हैं आप देखते हैं armature reaction क्या effect होगा resultant waveform कैसे बनेगी तो द resultant के लिए एक axis mark कर देता हूं clear है अब देखो resultant में जब important चीज़ यहां पर यह आती है कि यहां पर यह वाली जो है यह constant field flux लेकिन क्या हो रहा है यह triangular है जब इन दोनों को मिलाओगे यानि कि एक step waveform को एक triangular waveform को जब मिलाओगे तो obviously चीज़े इन दोनों को जब add up करोगे तो यहां पर इस area में क्या होगा subtraction होगा क्योंकि देखो यहां पर यह area downward है जबकि यह वाला जो area है इस वाले area में इसमें addition हो जाएगा ठीक है तो ऐसे case में जब इनका resultant निकाल होगे तो waveform जो तुमारी है जो भी आपने बना रखी है ठीक इस point से लेके चलते हैं ठीक है तो य यहां पर क्या होगा। यहां पर हो ना होके रखा इस बाइन देक्ड़ों हो जो जाना चाह厚ी था लेकिन यहां पर 0 ना होकी यहां पर कुछ रह जाएगी यह सब क्यूं हो रहा है यह तो यह rise up होगी और यहां पर जाके जहां 0 होना चाहिए था बहुत important यानि कि जहां पहले MNA थी magnet neutral axis कह सकते हैं जहां पहले थी वो वहां पर 0 ना होके थोड़ी दूर बाद 0 होगी यहीं से शुरुआत होती है shifting of MNA axis की तो यह कुछ waveform इस तरीके से आएगी ठीक और देन इस तरीके से यह जाएगी उसके बाद यह यह जाएगा और इसी तरीके से नीचे वाला यह वाली जो tip है यह यह भी अपने आपको rise up करेगी and then this one is downward ठीक और यह ठीक है यह कुछ इस तरीके से waveform बनेगी clear हो रहा है यहाँ पर अभी मैं आपको actual picture दिखाऊँगा किस तरीके से होती है actual picture कैसे दिखती है ठीक तो यह चीज़ समझ में आ गई हो कि यह क्यों हो रहा है क्योंकि आपने क्या करा है आपने इस field flux को और यह जो armature flux है इन दोनों क यह क्या हुआ यह देखो अब MNA पहले जो यहां पर थी यह थी MNA at zero position पर लेकिन अब क्या हुआ MNA तुम्हारी shift हो यह क्या हो गई यह हो गई shifted MNA clear हो रहा है तो यह तुम्हारी shift है थोड़ा सा complex है इसको तुम्हें थोड़ा सा ध्यान से देखना पड़ेगा तीक अगर इस अगर waveform के साथ add up होके rise up कर जाएगा rise up करने से क्या consequences होंगे कि जो यहां पर MNA पर zero हो जाना चाहिए था वो zero ना होके थोड़े दूर बात zero होगा तो जिस point पर zero होगा अब वो नई MNA आ गई यानि कि new यह new MNA new magnetic neutral axis हो गई जहां पहले zero हो रहा था यह old MNA थी ठीक है यह पु यह armature reaction कारण इसकी MNA की shifting हो गई है ठीक आगे चलते हैं अगर बात की जाए कि actual में कैसा दिखता है तो उसको मैं आपको दिखा देता हूं ठीक है तो इसको देख सकते हैं अभी किस तरीके से दिख रहा है यहां मैंने आपको बताने कोशिश की है यह diagram जो है यह actually PS Bheemra से ल ना दिया है next चीज आती है यह इस तरीके से था यहां पर south pole शुरू हो गया था और यह downward चला गया था ठीक अब बात करते हैं यहां पर कि effect क्या हुआ तो देखो यह था armature flux ठीक है यह था armature mmf armature flux लगबग एक चीज है तो यह कुछ इस तरीके से step करके बनाया गया था और यह जब इसको हमने point to point जोड़ा तो यह मेर पास इस तरीके से triangular waveform मिल गई अब यह जो triangular waveform है जब तुम इसे जोड़ोगे तो यह जो armature जो field flux पहले था वह पहले जासा नहीं रहेगा इनका जब इसको इसको जब add करोगे इसके साथ यानिकि इन दोनों को जब तुम क्या तो वहाँ पे क्या होगा net flux जो नई waveform निकल के आएगी वो देखो इस तरीके से निकल के आएगी कि यहाँ पे क्योंकि negative में है ठीक यह क्या है यह देखो negative में है ठीक और यह चीज पॉजिटिव में तो negative प्लस यह चीज पॉजिटिव में थी पहले तो अब क्या होगा net क्या हो रहा था, यहां पे जीरो हो रहा था, मैंने यह चीज़ यहां पर समझाई है, In this case, this starting case में क्या हरा था, यहां पर यह 0 हो जा रहा था, Clear है, लेकिन अब अब क्या हो रहा है, यहां पर जा के 0 हो रहा तो यह shifting हो जाहिए, वह चीज़ इस यहां पे इतनी पीक थी एज जो था लेकिन अब क्या होगा एज क्या होगा राइज अप कर जाएगा तो एक यहां पे एज राइज अप होगा and then this one is the end point यहां पे जाके वो close करेगा अपने आप पूटी तो अगें देखो यह वाला point की बात की जाए इस वाले point की तो यहां प यह new MNA यह निकि यह new MNA axis आपके सामने निकल के आईए ठीक clear हो गया ठीक तो आई हो भी जी समझ में आई होगी यह थोड़ा सा complex था जो graphical representation है इसको जल्दी से revise कर लेते हैं मैंने क्या क्या सिखाया तो सबसे पहले मैंने आपको physically बताया ठीक इसके अंदर की physically किस तरीके सा arm armature reaction का मतलब बताया armature reaction का मतलब होता effect of armature flux over the field flux next मैंने इसमें देखा यह case मैं physically जब represent करने चला तो इसको मैंने यह माना कि एक बार मैंने क्या करा इस case में field current को not equal to zero लिया armature current को zero लिया armature current zero लिने से conductor के अंदर कोई भी current नहीं होगा in that case conductor में जब current नहीं होगा तो conductor कोई flux भ होगा वो तुमारा picture में रहेगा तो सीधे सीधे चला जाएगा तीक next case अब की मैंने क्या करा field current को zero लिया तो north-south लिया armature current picture में बचा है armature current जो होगा जब मैंने उसको बनाया cross or dot लेके by convention कह सकते हो या एक assumption कह सकते हो उससे मैंने लिया तो यहां मैंने देखा downward direction में net flux निक सकते हैं shift हो गया यानि कि xy axis में flow करने लगा है clear हो रहा है यह जो shifting हुई है मैंने कह रहा हूं यह जो shifting हुई है axis की यानि कि यह जो field flux जो था जो आप सीधे ना जाके tilt हो गया है इसी को हम लोग कहते है armature reaction यानि कि effect of distortion of field flux due to the armature flux is known as armature reaction clear हो गया यह अब phasor से मैंने आपको समझाया phasor से समझना बहुत असान है north से south अगर horizontal phasor है 5f ठीक armature का flux है वो 5 downward है तो जब दोनों को मिला होगी तो angle पर निकलेगा resultant flux यानि resultant flux जोगा वो एक particular angle पर होगा और वो angle यहां पर भी show हो रहा है यह देख सकते हूँ यह वाला जो है यह है 5 resultant flux clear हो रहा है यह मैंन अपना 100% दिया समझने के लिए इसको थोड़ा ध्यान से समझना इस case में मैंने बताया कि अगर मैंने north औ south pole लिए देन मैंने क्या करा चेछे conductor ले लिए north के under में 6 और south के under में 6 ठीक है फिर मैंने यहां पर flux ले लिया सबसे पहले मैंने field flux बनाया field flux की जो waveform होगी step wave की तरह न और आगे से शुरू होगी clear रहे जैसे की waveform देख सकते हो यहां पर क्योंकि यह flux केवल यहां तक यह सीमित नहीं है थोड़ी दूर तक इसकी range है इसलिए वो क्या होगा इस particular point यानि की tip से शुरू ना होके थोड़ा पहले से flux शुरू हो जाएगा clear है तो यह field flux बना दिया मैं यह conductor यहां 0 से start करा था इसको बनाने का तरीगा क्या आप 0 से start करेंगे और हर conductor का flux जोडते जाएंगे मैंने इसको बनाने क्या लिया है जो anti clockwise flux है उसे add up माना है और जो clockwise flux है उसे subtractive माना है ठीक तो मैंने क्या करा एक conductor का flux rise up करा then 2 conductor जोड़ा then 3 conductor flux जोड़ा अब देखो यहां माइनस होगा तो अब देखो step step करके मैं इसे minus करता चला गया और यहां पे जाकी end up हुआ यह point जो है और यह point यह दोनों के दोनों यानि कि दोनों जो सिरें है इस diagram के वह दूसरे connected है क्योंकि एक rotor है rotor को मैंने काट के horizontal wave में लिया हुआ है ठीक है अब जब यह मैंने इन दोन अब क्या करा है मैंने इसकी actual waveform अगर तुमसे पूछी जाए जो कि paper में बहुत आता है कि armature flux की waveform क्या होगी तो आपको क्या करना है simply end tip को जोडते हुए resultant wave निकाल ली एक resultant line बनानी है और वो जो resultant line होगी वह हमारी armature flux की होगी जिसे हम कहेंगे triangular waveform तो जब तुमने इन सब क reaction में क्या होता है armature flux और field flux इनका resultant flux निकल के आता है तो जब इन दोनों को मैंने add up करा तो जो field flux था वो जो step wave थी वो step wave ना होके कुछ इस तरीकी waveform trace करेगी खास बात क्या थी कि उसका जो tip था जो पहले यहां था वो strangler waveform form के कारण इधर से upward rise कर जाएगा और दूसरे end से या एज यह है and this one the second one is this one edge एक दूसरा edge तुमारा यह है ऐसी यहां पर इसको one or two ले ले लेते हैं इसको three and four ले ले लेते हैं clear हो रहा है तो देखो north का जो north flux का जो pole flux है वो देखो two वाले पर rise up कर रहा है यानि हाई हो जा रहा है और one वाले पर down हो जा रहा है इसी तरीके से south का जो flux है वो three वाले पर down हो रहा है और four वाले पर rise up कर रहा है clear हो रहा है तो इस तरीके से क्या हो रहा है field flux की shifting हो जा रही है और यह shifting क्यों हो रही है armature reaction से then मैंने आपको इसको एक diagram से समझाने कोश्च की है ठीक है I hope यह चीज़ आपको समझ में आई को diagram में भी यह same चीज़ बताई गई है यह एक book का है यह कि PS Bheemra मैं बता चुका हूँ PS Bheemra का यह diagram है क्योंकि यह और किसी book में इतना अच्छे से नहीं समझाए गया है ठीक है तो यह जो armature flux है again triangular waveform then this one is the original field flux इन दोनों को जब add up करोगे तो यह wave shift दीवे खास बात जो इसमें बहुत important देखने की है जो पहले MNA थी जो GNA के साथ थी वो अब क्या होगा आगे shift हो जाई क्योंकि अब इस waveform के field flux के shift होने कारण वो इस axis यानि की GNA पे 0 ना होके other than GNA axis यानि की shifted MNA axis पे जाके वो 0 अपने आप करेगा ठीक है I hope यह चीज आपको lecture आपको समझ में आया होगा यह बहुत important lecture है और इसमें मैंने जितनी भी तरीके से armature reaction को समझाय जा सकता है उसको मैंने cover करने कोईश की है पहला तरीका physical तरीका जो आपको हर book में मिल जाएगा बहुत easy है second तरीका phaser है जो कि औ सकते हैं और अपने concept को एकदम clear कर सकते हैं ठीक है आपने अपना कीमती समय दिया उसके धन्यवाद अगर आप कोई भी doubt है तो आप comment section में बता सकते है मुझे मैं उसको solve करने कोशिश जरू करूँगा thank you